मंच पर उपस तेत सम्मानित नेतागन सी शंकरन दोंड़गे जी हमारे बीजी देश्मुक जी सी बगीरत बालके जी सी हरिबाव रातवर जी गनशाम जी कदीर मौलाना जी बानुदास मुर्कुटे जी और महारास्टा बियारेस के प्रभारी सी वम्शिदर राउजी मेरे मित्र और महान वेक्ति अन्ना बाव साटे के पोता सी सचिन साटे जी अन्ना बाव साटे के जो वारिस है सावित्री बाव साटे जी गनेश जी आज सचिन साटे ने मुझे ऐसा मोका दिया जीवन में तो बहुत कुछ करते रहते हैं कहीं सबा में जाते हैं कहीं जगा बाशन भी देते हैं मैं सबसे पहले यहां इस मंच से महाराश्य के पावन धर्ति को सर जुखा के प्रणाम करता हूं और वाटे गाउं जो एक महान वेक्ति अन्ना बाव साटे को जनम दिया है उनके जनमस तल को भी मैं प्रणाम करता हूं आज बड़ी प्रसन्नता मिली है सचिन बाव साटे के तरफ से आप सुभी लोगों का दर्शन करने का मुझे सवबा की मिला है अन्ना बाव साटे उनके जो तडप जो कविताये सारे समाज के लिए शोशित, पीडित, बंचित लोगों के लिए ही था सोचलिजम के तरफ भी उनका रुजान था समीक्त महाराशा के मौर्चा के आगे भी वो चले बहुत बड़ा सम्मानित कभी भी थे इसलिए उनको टाइटिल दिया गया लोग शाहर ये बहुत कम लोगों को मिलता है शाहर तो कहीं होते हैं लेकिन लोग शाहर जो लोगों के लिए बाटम लैंग में हैं उनके लिए लिखने वाले गाने वाले कम होते हैं लेकिन अनबाउ साथे ने कभी पीछे नहीं हटा इसलिए बड़ी खुशी की बात है सारे भारत को गरुप की बात है जैसे एक महान देश अन्ना भाउ साथे को पहचाना, लेकिन हिंदूस्तान नहीं पहचाना。 उन्होंने पहचाना और खास यहां के प्रदानमंतिर को इतला करके उनको रश्य भी बुला लिया, चन्मानित किया और आल रश्य लहिबरेदी में आज अन्ना बाव साथे का मुर्ति को भी प्रतिष्टापन किया रश्या कम्यूनिस्ट पाटी के मेंबर जो मैक्सिम गोर्की थे उनका विशेश नावल है माँ हम तेल्गु में कहते हैं अम्मा उस मा के नाम का जो नवल है मैक्सिम गोर्की का वो पूरे दुनिया में मश्यूर है कई बाशाओं में उसका ट्रांसलेशन भी हुआ हर देश में उसका उपलब्दी है लेकिन बड़ा दुख की बात यह है रूस सरकार ने अनावाव साथे को इंडियन मैक्सिम गोर्की कहा है बारत के मैक्सिम गोर्की इतने महान हस्ती जो वंचित के लिए पीडित के लिए अपनी कलम से काफी लिख चुके हैं काफी कहे चुके हैं काफी लड़ाईयां लड़ चुके हैं उनके प्रती इस देश में कोई सम्मान का भावना नहीं है यह बड़ी दुक्की बात है सचिन वाव मेरे पाथ जब आये थे मेरे साथ राजनीति का काम करने के इच्छा लेकर के कुछ किताब मुझे दिये थे जो अना बहुत सटे के लिखे हुए थे मैंने पूचे तो मराठी में ये भाई भाई में बराठी समय सकता कुछ अन्य बाशे में इसका ट्रांस्लेशन आगा कहीं नहीं मिला है मैं अनुरोद करता हूं महरावस्ट सरकार से कम से कम अपतो जागे आन्यवाव सैटे जैसे प्रकार का रचना है उद्श किया है दुन्या के सामने देश के सामने और किसी यह वर्ग के लिए नहीं होता है कि सवाजनीन होती है सारे दुन्या के लिए उसमें से ज्ञान मिलता है एक भारत के लिए नहीं कि अर्व जनीन होते हैं कि इसको जो भी है मुक्यमंत्री जी शिंडे जी से उनके मंद्री मंडल से मैं अनुरुवत करता हूं कि कम से कम अभी अन्ना और साथे के जितने भी रचना हैं उसके पूरी हिंदुस्तान के बाश्याओं म भी ट्रांस्लेट करवा है और वह आगे बढ़े सागे दुनिया को अन्ना बहुत साथे का गरिमा मालूम हो और इसके बाद में मातंग समाज जो हमारे भारत देश का मूल वास्यों का समाज है यह मेरा शब्द नहीं है मातंग समाज का महात्व और मातंग साज का परंपरा आज से नहीं है यह मातंग महा मुनिके वम्शज है मातंग महा मुनी जब शामला देवी के गान गा रहे थे तो मातंग ने उनके गर्ब में जनम लिया और उनके लिए कहा है क्वेका कहा है निल ज्जिति कोमलांगी मातंग कान्याम मनसास मरा य। यह कालिदाज जी का कहना है यह एक मातंग समाज का जो प्रतिष्टा जो गरिमा उनके प्रति गवरो यह बारत का पुरान और इधियास का यह परंपरा में भी शरीक है सचिन बाव साथे जिस प्रकार का मुझे वहां हैतराबाद में भी बताया अभी मंच पर भी बता रहे थे कि इनका आधर नहीं होता है अब अन्ना बाव साथे जैसा महान पुरुष्मान विक्तित्व का आधर नहीं होता है तो आपका क्या आधर होगा है नहीं देश यह ऐसा आते नहीं तब कोई सुनने वाला नहीं इस देश में देश का आदत ऐसा पड़ गया है कि मैं एक बात का एक प्रस्ता उलाना चाहता हूं आप सभा के सामने और अब सभी सहमत हो कि आपके तालियों से इसका समर्तन कीजिए मैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोडी जी से और महराष्ट सरकार से अनुरोध करता हूं अन्ना बाव साथे का रचनावं का उनका वेक्तित्व का प्रतिष्टा करना पुरे देश में जागूत दुनिया में जागूत करने का प्रयास करना यह हमारा देश का गरू होता है अन्ना बाउग साथे इस भारत का एक महान पुत्र है उनको रेस्पेक्ट देना हमारा रेस्पेक्ट बड़ता है इसलिए महाराश्ट सरकार भी काम करे और अन्नाबाउग साथे का नाम का भारत रत्न टाइटिल देने के लिए महाराष्ट सरकार नामिनेट करके बेजे और यहां के मुक्यमंत्री मुक्यमंत्री जी को मैं बता रहा हूँ कि हम भी तिलंगान सरकार भी अन्ना बहुत साटे का नाम बेज देते हैं दिल्ली को मैं खुद भी खुद भी तदान मंत्री को मैं चिट्टी लिखूंगा जोके मैं खुद यहां आया हूँ, हाटे गाउं में, देख चुका हूँ, आपका जोश भी देख रहा हूँ, इसलिए आपसे प्रार्तना है तो यह है बात, अगर आप सहे मत हो मेरे बात से, सबा एक जुट होकर एक मुटी से तालियां बजाया और इस प्रस्तावों को पारित करें आप लोगों का धन्यावाद, और यह प्रस्ताव बना के, मैं मान यह देश मुख जी को, शंकर अन्य दोणके जी को प्रातना करूंगा, इस प्रस्तावों को दरूर बना के लाए, और हम प्रदान मंत्री को चिट्टी के साथ इसको भेजते हैं, आगे चलते हैं, देखते ह क्या होता है, प्रदान मंत्री मोडी जी से भी मैं अनुरोद करता हूं, अन्ना बाउट साथे को आइडेंटिफाइ करना, उनका सम्मान करना, उनको सम्मानित करना, यह देश का सम्मान होगा, कुछ और नहीं होगा, तो इसलिए प्रदान मंत्री जी से भी मैं अपील करता ह कि अन्ना बहुत साथे को बाहरत रत्य टैटिल डेना चाहिए वह विल्कुल इसलिए एलिगी में है हमारे बावना है आफ रानना बहुत साथे काम है मैं कितना भी वह कम है को गुथ टाम तक भी कह सकते हैं उनकी प्रेद संवान में लेकिन यह बात मैं जरूर कहाना लुसेटी सोट है मातंग समाज का सभी आधर नहीं माहराश्य समझ दाज है इसाते हैं आप और मेंगा हूं संथर यह आपको आश्वासन देता हूं जब कभी ऐसी क्ता कारें प्रयास करेंगा आपको सभी जगा मिले पहले जैसा नजरन्दाज नहीं किया जाएगा यह मेरा आपके साथ आश्वासन है तक हां अज सबाय में आकर आज सभी से मिलने का आप से डर्शन करने का मुझे सभा की मिला इसके लिए महीं अबारी हूं सचिन साथे का जिन्ओने मुझे आमंतर नयाया जाने का पिर एक बार आप तमाम भाइयों को बैनों को प्रणाम करते हुए मैं सचिन बाव साथे को धन्यवाद देते हुए अपने शेब्द को समाप्त करता हूं जै बीम जै अन्ना बाव साथे जै महाराश्टा जै बारा धन्यवाद